ol अस्सलाम अलेकूम डियर स्ट्टुएंट्स, प्रिवस लेस्टन में हमने पेज़ेस के उपर काम किया था और पेज़ेस क्रीट करना सीके थे, आज के लेस्टन में हम इन पेजस को menu में convert करना सीखेंगे, इसके लाभा drop-down button के उपर काम करेंगे. तो और स्टोर्इस प्रीवस लेसन में हमने कुछ इस तरह के pages create किये थे, About us, contact and services, इस तरह के pages create किये थे, आज के लेसन में हम इनी pages को drop-down button में भी convert करेंगे और इनको menu में convert करेंगे. तो बास टेंपलेट्स ऐसे होते हैं जिनमें आपके पास इस तरह के दो आपके पास नविगेशन मेन्यू होते हैं जैसे कि आपके एक टॉप प्रे आ गए नविगेटर और इसी तरह इक पॉर्टम में यहां पर आखे तो यहां पे ज्यादतर चो लोग यूज़ करते हैं वो यहां पे ज्यादतर ब्लोग का उप्शन यूज़ कर लेते हैं और अबाउड का यूज़ कर लेते हैं प्राइवेसी पॉलिसी तो यहां पे लोग यूज़ कर लेते हैं इसके रहाँ यहां पर आपके पास यह प्रामर मेन वेनों तो हम इसके ओपर काम करेंगे और मैं आपको समझाऊंगा कि अगर आपके पास यहां पर भी मैन्यू है तो उनको आप कैसे अड़ कर सकते हो कि एक नच्छा करेंगे तो आगकी लेसंग में हम इस तरह के डॉपडॉण बटन पर भी काम करेंगे इस तरह के बटन डॉपडॉण और इसी तरह आपके पस देखें एक पर यहां मेन्या आ गय mitt इसी तरह यहां पर अगर है इसके सब मेनु आ जाएंगे तो इस चीज के पर भी डिस्क्स करेंगे और हम इन्चाला इससे भी प्रोफेशनल थेम जो है टेंपरेट्स बनाना सीखेंगे तो इसमें तो कुछ ग्रोफिक्स पिक्टर्स वए अप्लाई के इसलिए आपको बहुत अच्छाल लग रहे हम इससे भी इन्चाला प्रोफेशनल टेंपरेट्स पर काम करेंगे तो इसको यहां से क्लोस करता हूं और यहां से मैं इसके डैश्पूट में जाता हूं यहां से विजर्ट साइट को मैं राइट क्ले करके उसे उपन, न्यू टैप, न्यू टैप में उपन कर लेता हूं क्योंकि जो जो काम करें साथ कि आपको साथ पे नजर भी आए तो प्रिवस लेस्ट में हमने यहां से कुछ पेज़ेस क्रेंट करना सीखे थी आज के लेस्ट में हम इस तरह के यहां से अप्यारेंस में जाते हैं और यहां से आपके पास है मैन्यू हम मैन्यू के उपर काम करते हैं, मैन्यू पर क्लिक करूँगा मैं अभी फिलर हमारे पास को भी मैन्यू बना हुआ नहीं है, देख सकते हैं, मैन्यू कोई भी नहीं है, अभी कह रहे हैं कि मैन्यू वन को क्रियेट करें आप तो मैन्यू वन हमार पस यहां पर देखें बना हुआ है लेकिन इसमें Home, Awards, Contract and Services है अगर आप यहां से व्यू आल करते हैं तो देखें व्यू आल मही वह सारी चाहिए जो कि यहां पर आइन है तो मैन्यू वन को ऑप्षिन विस ने दिया हुए तो इसमें यहां से क्रेट मैन्य अप एक templates में काँसारे मैन्यू की्रिएट कर सकते हैं और भी मैन्यू क्रिएट करने के लिए अपसे यहां पर ओक्चिनड दिया है हमेर करने क्लिक करेंगे और यहां पर नाम दे देता हूं, menu to, create पर click कर देता हूं, अब menu to भी आपके पास create हो चुका है, लेकिन यहां पर देखें, कोई भी आपके पास, यहां पर menu नहीं दी वे, pages नहीं आए वे, तो इन pages को select करने के लिए, आपने क्या करने, यहां पर देखें, pages है, pages में आपके पास से view all, अगर आप पस pages नज़र नहीं आ रहें, आप पस इस तरह को option है, pages आपको नज़र नहीं आ रहें, आप यहां से drop down button पर click कर करके आप pages को सामने ला सकते हैं, view all पर आप click करेंगे, click करने के बाद आपने इन सब pages को select करने, और इनको आप add to menu पर click कर दे, अब आपस यह pages भी add होगें और यह menu 2 आप जाए, menu 1 और 2 बिल्कुल सेम है, तो मैं यहां पर इस तरह करता हूँ कि services को menu 2 में सबसे top पर लिए जाता हूँ और about us को उससे निचे, अब यहां पर देखें, easily आप इसको move and drag कर सकते हैं, कोई भी menu इसको आप easily move कर सकते हैं, अब services, contact, about us and homeart यहां पर, और यह menu 2 है, तो इसको मैं यहां से save कर देता हूँ, save menu, अब ही फिलाल आपके पास जो menu है, अब इसी तरह यहां पर पोस्ट है, custom links हैं और इसके लागव कैटागरीज हैं, इन पर हमने फिलाल काम नहीं किया, जब काम करूँगा तो इन पी मैं आपको बताऊंगा कब इस पर कैसे काम कर सकते हैं, तो फिलाल हमारे पास menu 1 ही, यहां पर selected हो गए, अब अगर आप इसको refresh करके देखें, तो अभी हमारे पास menu 1 ही है, अब menu 1 यहां पर menu 1 के पास menu 2 है, अब यहां पर दो option होते हैं, अगर आप पस templates होगा, तो इस templates के हम काम करेंगे, तो यहां पर देखें, सिर्फ एक option है, primary navigators नविकेशन, current set menu 1 ना देखें, अब primary जो नविकेशन है, इसमे menu 1 अभी खिलाट सेट किया हुए है, और अगर यहां पर दो theme, देखें, theme location के बता रहे हैं, अगर आपके पास primary के बास secondary navigator भी होता, जो कि top पे होता है, जो मैंने आप बता रहे था, यहां पर जो होता है, आप इसको just check करते हैं, और वहां से अपसे active कर लेते हैं, अब मैं menu 2 इसके साथ add करना चाहरा हूँ, तो इसके लिए यहां पर आप देखें, इसको मैं तुड़ा scroll करके ओपर लेके जाता हूँ, यहां पर अगर आप देखें, तो यहां पर manage location है, manage location पे अपनी clicker में, manage location में theme location यहां पे देखें और theme location में आपका primary navigation है, इसी तरह अगर theme या secondary navigation भी होता तो यहां पर आजाता है, तो वह भी अगर आपका सोता है, यहां पर आजाता है, अब menu 1 जो है यह primary में सेलेख कर लेते हैं, और यहां से menu 2 जो है, वो secondary में सेलेख कर सकते हैं, तो फिलाल मेरे पस यहां पे जो है तो एक ही है, तो एक ही मेरे पस यहां पे navigation है, जो कि आपको यहां पर यहां पर नजर आ रहा है, अब इसी को अगर मैं, for example, यहां पर देखें तो menu 2 में करवाट करता हूं, menu 2 में मैं मैंने कुछ setting change की थी, menu 2 में मैंने home को last में ले आया था मैं, तो यहां पर menu 2 को मैंने slack कर लिया, अब मैं चाहता हूं, यहां पर menu 2 यहां पर आपको यूज हो जाए, use new menu, तो इसको आप save कर ले, अब जो current menu आपको आगे है, वो कौन सा आगे जी, यहां पर अगर आप देखें, तो यहां पर आपको देखें तो आपको अपर primary navigation जो आपको theme location में चें आप, home आ गया, about us, contact and services, तो अब देखते हैं, आपके पास अभी menu 2 active हो चुका है, इसे तर आप अपने वज़से कापसरे menu add कर सकते हैं, उन menu को offset कर सकते हैं पहले से, और जब जब आप चाहें तो आप अपने menu को change कर सकते हैं, तो अब भी मार पास menu complete हो गया, कि हमने अपने जो pages इनको menu में convert कर लिया, अब हम इसको, इनको drop down button के ऐसे clear करते हैं, उसके ओपर discuss करते हैं, तो drop down button के लिए मेरे पास कुछ menu होने जरूरी है, तो मैं फिलाल यहां पे, जो normal मेरे पास settings, मैं उसी में यहां पे इसको लेगे जाता हूँ, menu 1 में जाता हूँ, menu 1 में select करता हू family, manage location में जाता हूँ, जाके तो menu 1 पो select कर लेता हूँ, और save change कर लेता हूँ, अब edit में जाके देखें, menu 1 आपकर क्या आगए जी, family, navigation बार के, अब मैं यहां पे menu कुछ drop down button कुछ आना चाहा हूँ, उसके लिए मैं कुछ all pages add कर लेता हूँ, यहां पे pages पे जाता हूँ, add new प इस शहाद में रपास courses का page है, contact services, okay मैं यहां पे courses का page भी create कर लेता हूँ, courses का page में ने create कर लिया हूँ, इसको यहां पे publish कर देना है, अब यहां पे जो भी post पे लिखना चाहिए, यहां पे series में लिख सकते हूँ, add new पे click करता हूँ, courses में course add करता हूँ, for example orthodics, orthodics से related में course add कर लेता हूँ, orthodics में इन एक company है, जो के orthodics से related या 3D से related courses देती है, यहां पे आप देखें पर्मा लिंक से, यह जब हम posting पे काम करेंगे तब आपको में समझाओ दूँगा, इसका function क्या होता है, फिलान हम यहां पे pages कुछ create करते हैं, और एक old page add करता हूँ, orthodics आगे, orthodics के बाद में यहां पे add करता हूँ, जी आटोकेट, आटोकेट एलेक्रिकल 2017, और यहां से पुब्लिश कर लेता हूँ, और इसे दिरावर भी pages को chat करूँगा मैं, add new, आटोकेट यहां पे कर लेता हूँ, पुब्लिश, add new कर लेता हूँ, यहां पे आटोकेट, अब मैं कुछ और, for example, graphic designing कभी मैं कर लेता हूँ, graphic designing, publish, graphic designing मैं एक दो ऐसे कर लेता हूँ, Photoshop रोको रोल्ड़, Photoshop, add new, अब जितने मर्जी pages क्रेट करना चाहिए आप कर सकते हैं, आसान तरीका होते हैं, color, रहे हाल से काफी सारी काफी pages होगे, आप समझ जाएंगे कि मैं कैसे काम पूरूँगा, मैं सिर्फ इसमें MS Office कर लेता हूँ, अब मैं यहां से जाता हूँ जी, appearance में जाता हूँ और यहां से menu पे क्लिक करता हूँ, अब देंक काफी सारे आपका menu आप लेएंगे, तो menu 1 को मैं फेलल स्लेक्ट किया हूए, और मैं इन सब menu को मैं स्लेक्ट करता हूँ, सबको मैंने यहां से स्लेक्ट करने, services तरफ और यहां से add to menu के क्लिक करता हूँ, अब यहां पर देखिए का कुछ menu डुप्लिकेट से add हो जाएंगे, तो वह मैंने फुस दीकिए हैं, ताकि आपको बता सकूँ कि आप अगर menu को remove करना चाहें तो उसको कैसे remove कर सकते हैं, तो और से time लेगा, अब यहां पर आगे हैं, home, about us, Photoshop, services अब यहां पर देखिए, home, about us, contact & services यह वापस कुबारा से add होगे हैं, तो यहां पर भी home है, about us है, इनको remove करने के लिए अपनी क्या करना है, home & about us को, कौन-कौन से होगे, home, about us, contact भी हो गया है और services सारे, इनको remove करने के लिए जासे आपने क्लिक करना है, तो कोई भी page अगर आप remove करना चाहें, तो आप यहां से remove क्लिक करके remove कर सकते हैं, इसको up-down move भी कर सकते हैं, लेकिन up-down move करने का नॉर्मल क्या चाहिका कार है, आप यहां से इसको drag करके move कर लिए, वो easy method है, अब यहां से इसका जो आप पास navigation label है, इसका नाम चेंज कर सकते हैं, आपने जो भी नाम रखने हैं चेंज कर सकते हैं, और यहां पर आप लिंक भी दे सकते हैं, यूरल भी दे सकते हैं, फिर लाल हमने कोई hosting, sorry, domain name purchase नहीं किया, जब domain name होगा, जब उसे hosting में हम उसे host करेंगे, तो उसके बाद हम यहां से change कर सकते हैं, फिर लाल मैं इसको यहीं पर यहीं रहने देता हूँ, मैं इसको शिर्फ remove कर जो यहां से, इसी तरह अपास देखें, अब ऑउट हैं, इसको भी उप slide करका आप remove कर सकते हैं, इससी याप पस contact us है, इसको भी Même Love कर सके हैं, drop down button भी क्लिक करके remove, drop down भी क्लिक करके remove कर नहMich场 खें ख़ूँ, अब courses में मेरे पास कौन कौन से courses है एक autodesk का course आ जाते है autodesk के कौन कौन से courses है Articad Architecture है Electrical है Mechanical ये क्योंकि autodesk के courses है इनको autodesk के नीचे जाप रहने जे उसके बाद आप पस Graphic Designing आ जाते है और Graphic Designing के जो courses है वो कौन कौन से CorelD रहा है और Photoshop है Photoshop है और उसके बाद Microsoft Office आ जाते है Microsoft Office से रिलेटेड है अगरो courses दोन को Microsoft Office की नीचे आ पक्रटते है अब यहां पर आपके पास काफी सारे courses आ गए में से मेनु के क्लिक करता हूं और मैं आपको यहां से ज्याद इसको में आपको दिखाता हूं इसको रिफ्रेश करें तो यह पर देखें तो दो भ Hugo जीण आड हो चुका है काफी सारे मैनु आप Coop अगर से अधो चुके अब इस तरह काफी सारे मैनु आइड हुआ अपको मैंनु आइड भी कर साकर्टे मेन जाता हूं कि जब में आर्टो डिस्क के पर सर्मूफ करके लिए वाले तो यह अगर यहां पे लिख आएंगे नीचे यहां पे लिख आएंगे अब मेरे पास यह 3 आगे और मैं इसको यहां से से शेव करके आपको बता देता हूं इसके सब मेंउ मिन ये एक के आपके बस डॉपदाउन बनाईगा, यहां पर जाता हूं और यहां पर Körs villages में जाएं ऑर Körses में अगर अगर आप देखे हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपके पास Archrodex Graphic Design के सारी courses में आजए और इनके ये drop down बन जाए तब पस courses में auto disc आ गया और auto disc के sub menu को आप यह बना दे इसको भी sub कर दे इसको भी sub कर दे तो यह आपके पास auto disc के sub menu बन गया इसी तरह आप तो फिर graphic designing आ जाते तो graphic designing को आप चुह है तो courses का sub menu बनाने आपने तो आप यहां पर इसे आप आप चुह करें तो यह courses का sub menu बन गया और अपकर courses का sub menu बन गया और इसके जो sub menu बाकरस के चैने जी CorelDRA and Photoshop इसी दर Microsoft Office है यह भी आपकर courses का sub menu बन गया और अब हम इसको save करके देखते हैं कि यहां से इसको रिफ्रेश्च करें कि देखे हों अबाउट कोर्सेस कोर्सेस में आप्टोडेस के सब मेन्यू आगे ग्राफिक इसके सब मेन्यू आगे और माइक्रोसफ अगर यही काम आप अब में हम आदी वेबसाइट के मैन्यू कर चुके हैं आप एजिएलिवेबसाइट के मैन्यू आइस अपर इसके मेन्यू आप ने आपको मैन्यू और डॉपड़न बटन कलिड़ करनें अगरे तो आप यहां से इसी ड्रैग करके आईटम को दूसरे का सब आइटम बना सकते ह तो उमीद है कि आपको यहां तक समझ आया होगा और इंशाला है नेक्स लेस्न में मिलेंगे तब तक अपना बहुत सारा ख्यार रखेगा अपनी द्वाओं में याद रखेगा खुदा हाफिस